दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अक्षय कुमार की फ़िल्म Mission Mangal स्वतंत्रता दिवस के मौके पर 15 अगस्त को रिलीज हुई थी और Mission Mangal ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाना पहले ही दिन से शुरू कर दिया था और कई रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए थे। तो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं अक्षय कुमार के फ़िल्म Mission Mangal के पूरे 11 दिनों के Box office collection के बारे में और साथ ही साथ हम आपको बताने वाले हैं कि फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हो चुकी है या फिर फ्लॉप। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आप इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ फिल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जगन शक्ति के डायरेक्शन में बनी थी फ़िल्म Mission Mangal और ये एक मल्टी स्टार फ़िल्म है। इस फ़िल्म के अंदर हमें विद्या बालन, सोनाक्षी सिन्हा, कीर्ति कुल्हारी, नित्या मेनन और तापसी पन्नू जैसी अभिनेत्रियां देखने को मिली और हर किसी ने इस फ़िल्म में दमदार रोल निभाया, हर किसी की तारीफ हुई। अगर बात करें अक्षय कुमार की तो अक्षय कुमार भी इस फ़िल्म में लीड रोल में हमें देखने को मिले और अक्षय कुमार का जो रोल है वो काफ़ी दमदार है। तकरीबन पिचासी करोड़ रुपए के बजट में बनी है फ़िल्म Mission Mangal और जहां जॉन अब्राहम की फ़िल्म इस फ़िल्म के साथ रिलीज हुई थी तो वहीं अक्षय कुमार की फ़िल्म Mission Mangal इसके बावजूद भी ताबड़तोड़ कमाई कर रही है और फ़िल्म ने अपने पहले दिन तकरीबन 29 करोड़ 16 लाख रुपए की शानदार कमाई की थी। तो वहीं फ़िल्म का 9 दिनों का जो टोटल Box office collection हो गया था वो हो गया था तकरीबन 135 करोड़ रुपए के आसपास और फ़िल्म ने 10वें दिन यानी कि सैटरडे को ज़बरदस्त कमाई करते हुए तकरीबन 8 से 9 करोड़ रुपए की कमाई की और फ़िल्म का जो टोटल Box office collection हो गया है 10 दिनों का वो हो गया है तकरीबन 144 से 145 करोड़ रुपए के आसपास और फ़िल्म 11वें दिन यानी कि आज संडे को और भी ज़्यादा कलेक्शन करने वाली है तकरीबन 14 से 15 करोड़ रुपए के आसपास और फ़िल्म का जो टोटल Box office collection है 11 दिनों का वो हो जाएगा 160 करोड़ रुपए के आसपास। तो दोस्तों, फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हुई है फ्लॉप, तो आपको बता दूं कि ना तो हिट हुई है ना फ्लॉप हुई है, फ़िल्म हुई है बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर। अब दोस्तों, फ़िल्म अभी और क्या कमाल करने वाली है आगे, अभी 200 करोड़ का आंकड़ा पार करती है नहीं करती है वो तो वक्त ही बताएगा, लेकिन आप हमें कमेंट में एग्जैक्ट ज़रूर बताइएगा कि ये फ़िल्म एग्जैक्ट कितना Box office collection करने वाली है। Thank you.